Hello everyone, मैं हूं आस्था, welcome करती हूं आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. So Rajasthan nagar palika bharti safai karmachari bharti 2024 का new notification यहां पर रिलीज किया गया है और टोटल वैकेंसीज चौबीस हजार सात सौ संतानवे हैं। अब जो कैंडिडेट पहले 2023 में भी सफाई कर्मचारी के लिए वैकेंसीज आई हुई थी, लेकिन उससे रिलेटेड अगर आप अपडेट, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट के कमेंट भी आ रहे थे, राजस्थान में ही सफाई कर्मचारी की वैकेंसी आई थी 2023 में, तो उनके लिए भी यहाँ पर जो अप्लाई है, एप्लीकेशन है, वो फिर से अप्लाई नहीं करेंगे जो 2023 में किए हैं। क्या करना होगा आपको आगे हम video में जानेंगे। तो जो न्यू कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ पर आवेदन कर सकेंगे जो 2023 में आवेदन नहीं किए हैं, एंड जिन्होंने अप्लाई किया हुआ है 2023 में उनके लिए क्या करना होगा वो भी यहाँ पर मैं आपको बताऊंगी notification के थ्रू। तो न्यू रिक्रूटमेंट है ये सफाई कर्मचारी के लिए और वैकेंसी भी चौबीस हजार सात सौ संतानवे है, अच्छी खासी वैकेंसी है। अगर आप, आप इंटरेस्टेड हैं इस पोस्ट के लिए then आप video को कंटिन्यू रखेगा, आपको सारे इंफॉर्मेशन दी जाएगी और आप भी आवेदन करने से पहले एक बार इसका notification चेकआउट जरूर कीजिएगा। तो चलिए, मैंने इसका notification डाउनलोड किया हुआ है, पहले हम इसका notification देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप ये notification देख रहे हैं, 1 मार्च 2024 को ये नोटिस रिलीज हुआ है, ठीक है। स्वायत्त शासन विभाग राजस्थान जयपुर से सफाई कर्मचारी पद की सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या one slash two thousand twenty four, ये new notification है। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया, जो 2023 में भी अप्लाई किए हुए हैं उनके लिए भी इस notification में क्लियर किए गई हैं कुछ बातें जो हम जानेंगे। Rajasthan nagar palika safai karmachari सेवा दो नियम 2012 के अंतर्गत राज्य की 186 नगरीय निकायों के निकाय बार विज्ञप्ति विज्ञापित कुल सफाई कर्मचारियों की चौबीस हजार सात सौ संतानवे twenty four thousand seven hundred ninety seven vacancies हैं। डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, सीधी भर्ती है। सो इसमें जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हो ऑनलाइन आवेदन आप कर सकते हैं। ऑनलाइन एप्लीकेशन आपके फोर्थ मार्च 2024 यानी 4 मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे। आज सेकेंड ऑफ मार्च है, फोर्थ मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे एंड लास्ट डेट इसकी 24 मार्च रहेगी। 4 मार्च से लेकर के 24 मार्च तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एंड ऑनलाइन आवेदन करने में जो करेक्शन आप करना चाहते हैं, अगर मिस्टेक आपसे हो जाती है तो 27 मार्च से लेकर के 2 अप्रैल तक आप इसमें करेक्शन भी कर सकते हैं। इसकी ऑफिशियल साइट ये दी गई है, इस पर जाकर के आप इसका notification डाउनलोड कर सकते हैं एंड इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन की प्रक्रिया वही है, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है। ओटीआर जो रहता है वन टाइम रजिस्ट्रेशन वो रहेगा इसमें। सेम जो राजस्थान में वैकेंसीज आती हैं, जो प्रोसेस रहती है वही प्रोसेस यहाँ पर रहेगी। आपका email number and sorry email ID and आपकी जो मोबाइल नंबर है ये आपके कंपलसरी हैं, जो प्रेजेंट में है, एक्टिव हैं, वही आप यहाँ पर यूज़ कीजिएगा, क्योंकि उन्हीं के द्वारा आपको जो फर्दर इंफॉर्मेशन है वो सारी आपको सेंड की जाएगी।
ओके एंड जो कैंडिडेट जिस श्रेणी के तहत आप अप्लाई कर रहे हैं, आवेदन कर रहे हैं, जिसके लिए आप पात्र हैं, उसी श्रेणी में आप आवेदन करेंगे। जैसे कैटेगरीज वाइज रहता है तो आप अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली जहां पर आप एलिजिबल हैं उसी हिसाब से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करेंगे। अब देखिए यहाँ पर दिया गया है 2023 के जो कैंडिडेट हैं उनके लिए, जिन कैंडिडेट ने पहले जो विज्ञापन जारी हुआ था zero one slash two thousand twenty three जो कि 9 जून 2023 को जारी किया गया था, अगर आपने उसमें आवेदन कर लिया है तो उन्हें फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। पूर्व में आवेदित अभ्यर्थी भी अपने ऑनलाइन आवेदन में करेक्शन कर सकते हैं। अगर आप मिस्टेक हो गई और आप करेक्शन करना चाहें तो आप यहां पर करेक्शन कर सकते हैं। पहले से अप्लाई किया हुआ है तो आप बिल्कुल अप्लाई ना करें, इसी notification के थ्रू आपका जो भी सिलेक्शन वगैरह रहेगा आपका किया जाएगा। एंड अप्लाई आप केवल एक ही नगरीय निकाय में आवेदन करेंगे, ठीक है, एक से ज़्यादा में नहीं करेंगे। और जो कैंडिडेट राजस्थान के मूल निवासी होंगे, स्थायी निवासी होंगे, वही इस पोस्ट के लिए, इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल रहेंगे। अदर स्टेट के कैंडिडेट भी जिन्होंने बाहर से क्वालिफिकेशन ली है या बाहर से है लेकिन राजस्थान में आके स्थायी निवासी आप बस गए हैं वहाँ के, तो वो कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। अब आपका जो आवेदन है, आवेदक से आज आवेदन जन आधार कार्ड के माध्यम से लिया जाएगा, अतः अपना जन आधार कार्ड को अपडेट रखें, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है आवेदन शुल्क, तो शुल्क आप देख सकते हैं यहाँ पर आपकी जो एग्जामिनेशन है राजस्थान लोक सेवा आयोग या राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड या राज्य की अन्य सभी जो भर्तियां हैं जो संस्थाओं द्वारा कराई जाती हैं उनमें जो बार आवेदन करने पर बार बार परीक्षा शुल्क दे नहीं होगा। इस हेतु अभ्यर्थियों को अपनी एसएसओ आईडी द्वारा लॉगिन करने के बाद वन टाइम रजिस्ट्रेशन ऑप्शन पर जाकर आपको ये फीस जमा करनी होगी, ठीक है। तो यहाँ पर आप ये पंजीयन जरूर करवा लीजिएगा ओटीआर। ऑनलाइन आवेदन पत्र में आवेदक द्वारा की गई त्रुटि यानी जो आपका करेक्शन है वो कर लिया जाएगा, लेकिन आपके उसका चार्ज रहेगा करेक्शन का। एक मिस्टेक अगर आप करेक्ट करते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ यहाँ पर आपका चार्ज रहेगा। कहाँ पर कितनी वैकेंसीज हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। जयपुर ग्रेटर में 3670 है, जयपुर हेरिटेज में 707 है। तो आप देखिए यहाँ पर पूरा डिटेल लिस्ट प्रोवाइड की गई है कहाँ पर कितनी है, उस हिसाब से आप देख लीजिएगा कि आपको किस निकाय से आवेदन करना है। जो स्पोर्ट्स पर्सन हैं उनके लिए यहाँ पर कुछ छूट दी जाएगी, तो अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं तो आप इसको देख लीजिएगा, ठीक है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए भी यहाँ पर बताया गया है। अब देखिए यहाँ पर अर्हता, तो आवेदनकर्ता राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए, ठीक है। safai karmachari सीधी भर्ती पद हेतु योग्यता अभ्यर्थियों को राज्य के किसी भी नगरीय निकाय, केंद्र अथवा राज्य के किसी भी विभाग या केंद्र या राज्य सरकार के आदेश द्वारा स्थापित स्वायत्तशासी संस्था, सरकारी संस्था से या प्लेसमेंट एजेंसी या कहीं से भी आपका एक वर्ष का अनुभव जो सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, ये आपका आवेदन करने की जो लास्ट डेट है यानी 24 मार्च तक का आपका जरूर होना चाहिए। एक मिनिमम वन ईयर का आपका मांगा गया है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए। आपकी जो वेतनमान यानी सैलरी है वो लेवल वन की रहेगी जो कि ग्रुप डी की रहती है, वही आपके यहाँ सैलरी रहेगी। इंडियन सिटीजन इसमें आवेदन कर सकते हैं।
ठीक है। सो आयु सीमा देखेंगे तो 1 जनवरी 2025 से आपकी एज काउंट की जाएगी। 18 से 40 साल आपकी एज होनी चाहिए। अभी आप यहाँ देख रहे हैं 18 टू 40 ईयर, और जो रिजर्व कैटेगरीज में आते हैं उनको यहाँ पर आप चार्ट देखेंगे एज रिलैक्सेशन दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये आप देखेंगे सामान्य वर्ग की महिला जो राजस्थान के मूल निवासी है उनको भी 5 साल का रिलैक्सेशन दिया जा रहा है यहाँ पर। तो आप यहाँ पर आपकी कैटेगरी के अकॉर्डिंगली इसको चेक कर लेंगे कि आप यहाँ पर कैसे आवेदन। देखिए इसमें एक पॉइंट आपको ये भी मिलेगा कि राजस्थान स्टेट के बाहर के जो कैंडिडेट हैं वो जनरल कैंडिडेट यानी जनरल कैटेगरी में आवेदन करेंगे, लेकिन यहाँ पर एक पॉइंट ये भी है कि राजस्थान का स्थायी निवासी होना, मूल निवासी होना आवश्यक है। तो ये वही कंडीशन हो सकती है कि आपने बाहर से पढ़ाई की है या बाहर से आपने अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं, बाद में आप राजस्थान स्टेट में आकर के बस गए हैं आपके पेरेंट्स और वहाँ के आप मूल निवासी बन गए हों, तो इस कंडीशन में आप आवेदन कर सकते हैं। I think अगर आपको डाउट होए तो आप प्लीज़ एक बार कंफर्म कर लीजिएगा, जो हेल्पलाइन नंबर दिया गया है वहां पर आप कांटेक्ट कर लीजिएगा। सिलेक्शन प्रोसीजर में यहाँ पर आपका लॉटरी प्रक्रिया यहाँ पर अपनाई जाएगी। जितनी वैकेंसी है उसका 3 गुना कैंडिडेट यहाँ पर बुलाए जाएंगे। प्रायोगिक परीक्षा हेतु अब यहाँ पर क्लियरली दिख भी नहीं रहा है, कुछ मिसप्रिंट ये जो प्रिंट आई है, 3 माह की समय अवधि तक संबंधित नगरीय निकाय में प्रायोगिक परीक्षा आयोजित करवाया जाएगा, ठीक है। तो 3 गुना बुलाए जाएंगे, फिर उनके लिए प्रायोगिक परीक्षा है यहाँ पर मूल्यांकन में निर्धारित मानदंड और अनुभव अवधि या अनुभव स्थान कार्यविष्ठा के आधार पर, योग्यता के आधार पर फिर यहाँ पर आपका सिलेक्शन होगा। प्रायोगिक परीक्षा मूल्यांकन के लिए कुछ मानदंड दिए गए हैं जो कि आपकी एज, क्वालिफिकेशन और सारा सब कुछ, आपका एक्सपीरियंस वगैरह, ये आपके डॉक्यूमेंट्स वगैरह सारे सब कुछ है चेक किए जाएंगे। पेंशन, तो यहाँ पर आपको पेंशन भी मिलेगी, ठीक है। सो ऑनलाइन आपको आवेदन करना है, 4 मार्च से स्टार्ट हो जाएंगे। अगर आप आवेदन करना चाहें एक बार आप इसका नोटिफिकेशन केयरफुली रीड कर लीजिएगा, देन आप इसमें आवेदन जो ओटीआर है उसके थ्रू आप यहाँ पर एसएसओ आईडी के थ्रू आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है वो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, किस तरह से आवेदन आपको करना है। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कीजिएगा, लाइक एंड शेयर कीजिएगा, क्योंकि 2023 के जो कैंडिडेट हैं वो भी आ, कुछ दिन पहले मुझे कमेंट आया था कि safai karamchari bharti का क्या हुआ, तो फाइनली आपको यहाँ पर अपडेट मिल गया है। अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक कीजिएगा। Thank you.